हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल mysmallgarden में। फ्रेंड्स, सामने ये जो आप देख रहे हैं इस पैकेट को, इसमें मैंने प्लांट्स मंगवाया है और इसे मैंने ऑनलाइन मंगवाया है। तो चलिए इसे खोल करके देखते हैं कि इसमें मैंने कौन सा प्लांट को मंगवाया है। तो ये देखिए, मैंने जो है इसे, इस पैकेट को काटना स्टार्ट कर दिया है और ये पैकेट काफ़ी मजबूत है। ये देखिए, काटने में काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा है। तो जैसे तैसे मैंने इसे काट ही दिया है। और जल्दी जल्दी काटने के चक्कर में कहीं ये ना हो जाए फ्रेंड्स कि मेरे प्लांट्स जो इस पैकेट के अंदर है उन्हें नुकसान पहुंच जाए, तो इसलिए जो है थोड़ा सावधानी से मुझे काटना पड़ेगा। और ये देखिए, यहाँ पर जो है हमारा पैकेट कट चुका है, लेकिन फिर भी जो है प्लांट के दर्शन नहीं हो पाया है। तो मैं इसे साइड से कट कर रही हूँ। तो I hope हमारा प्लांट जो है सही सलामत हो। तो यहाँ पर फाइनली हमारा प्लांट जो है दिखने लगा है। और ये प्लांट जो है ये dragon fruit का प्लांट है, जो कि एक विदेशी फल होता है। लेकिन dragon fruit जो है अब हमारे इंडिया में भी होने लगा है। इसकी अच्छी खासी खेती जो है इंडिया में हो रही है। तो इसलिए जो है मैंने इस प्लांट को मंगवाया है और इसे मैंने ऑनलाइन यानी कि फ़्लिपकार्ट से मंगवाया है। ये तीनों प्लांट मुझे 183 का पड़ा है। लेकिन फ्रेंड्स, मुझे मंगवाने के बाद ऐसा लग रहा है कि मैंने गलत चीज़ को मंगवा लिया है, क्योंकि इसमें बहुत सारे कांटे हैं और इस तरह से गिरने उठाने के दौरान जो है मेरे हाथों में कांटा लग चुका है, जो कि अभी दिख नहीं रहा है। तो इसे मैं बाद में निकालूंगी। और ये देखिए, इसकी जड़ें भी जो है प्लांट की पैकेट से बाहर आ रही है। और इसका पॉली बैग भी काफ़ी छोटा है, तो इसे थोड़ा सा बड़ा पॉली बैग में लगाना होगा। तो फ्रेंड्स, अब जो है मैं तीनों प्लांट्स को लेकर के छत पे आ चुकी हूँ। और फ्रेंड्स, रोशनी में आपको प्लांट अच्छे से दिख रहा होगा, प्लांट तीनों काफ़ी हेल्दी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये पॉली बैग जो है काफ़ी छोटा था, तो मैंने इसके लिए जो है नमकीन का पैकेट लिया है, क्योंकि प्लांट्स को मुझे अभी रिपोर्ट करना नहीं है, क्योंकि अभी ठंड का मौसम चल रहा है और इसकी ग्रोथ जो है गर्मियों में होगा। तो फ़िलहाल के लिए जो है मैंने इस पैकेट में जो है इसे ट्रांसफ़र कर दूँगी। दो तीन महीना इसमें सर्वाइव कर लेगा, उसके बाद जो है इसकी ग्रोथ शुरू होगी, तो मैं इसे जो है किसी बड़े कंटेनर में रिपोर्ट करूँगी। और क्योंकि ये कांटेदार प्लांट है तो इसके लिए मुझे सही जगह भी तो बनानी पड़ेगी। और ये जो मिट्टी आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये गार्डन का सॉइल है, इसमें मैंने किसी भी तरह का फर्टिलाइज़र ऐड नहीं किया है। तो ये देखिए, मैंने तीनों पॉली बैग में मिट्टी को ले लिया है और अच्छे से जो है प्लांट्स को निकालेंगे और बिल्कुल सावधानी से, क्योंकि इसमें कांटा है। तो इस तरह से निकालने के बाद जो है मैं इसमें लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स, क्योंकि कांटा वाला प्लांट है तो मुझे छत पे लगाने में थोड़ा सा डर भी लग रहा है, क्योंकि काफ़ी बड़ा होता है।
और बच्चे वगैरह छत पे खेलते हैं तो थोड़ा सा ख़तरा वाली बात है। फ्रेंड्स, अभी जो कि ये प्लांट काफ़ी छोटा है और मैंने अभी तक जो है कि प्लांट को ट्रांसफ़र किया है और इतने में जो है मुझे इतने सारे कांटे चुभ चुके हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे तीन प्लांट नहीं, एक ही प्लांट मंगाना चाहिए था। मैंने लालच के चक्कर में जो है तीन प्लांट्स को मंगवा तो लिया है, पर एक को तो यहाँ संभालना मुश्किल है, मैं तीन तीन को कैसे संभालूँगी, क्योंकि ये प्लांट काफ़ी बड़ा होता है और कांटेदार भी होता है। तो थोड़ा सा चिंता वाली बात है, मुझे इसके लिए जगह जो है वो सोच समझ करके जो है चूज़ करना पड़ेगा। छत के किसी कोने में मुझे इसे लगाना पड़ेगा ताकि इस प्लांट से जो है किसी को कोई नुकसान ना पहुँचे। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल सावधानी बरतते हुए जो है सारे प्लांट्स को हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ड्रैगन फ्रूट्स के तीनों प्लांट को मैंने इस नमकीन के पैकेट में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसमें वाटरिंग कर देंगे। इस प्लांट को जो है ज़्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट होती नहीं है फ्रेंड्स। हाँ, पाँच छः दिन में एक बार जो है वाटरिंग ज़रूर करें और जब इसकी मिट्टी सूख जाए तभी इसमें वाटरिंग करें। और देखिए, मैंने होल्स नहीं बनाया था तो अब जो है मैं चाकू की सहायता से होल्स कर दे रही हूँ। और ये बात तो हम सभी को पता है फ्रेंड्स कि एक्स्ट्रा वाटर निकलने के लिए जो है पॉट में होल्स होना ज़रूरी है। तो ये देखिए, इसमें मैंने होल्स नहीं किया है क्योंकि इसमें आधा पैकेट तो खुद ही फटा हुआ है, वाटर वैसे भी निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसकी ग्रोथ के लिए जो है हम वेट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे स्मॉल गार्डन में। ये जो मैंने ड्रैगन फ्रूट का प्लांट लगाया था, आज 25 दिन हो गए हैं, इसका अपडेट मैं देने जा रही हूँ। तो ये देखिए, इन दोनों प्लांट में किसी भी तरह का कोई अपडेट नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें कोई ग्रोथ नहीं है। और इस प्लांट में देखिए, छोटा सा इसमें बेबी प्लांट जो है इसमें निकला है, ये देखिए। तो इसी तरह से इसकी ग्रोथ होगी, क्योंकि अभी ठंड का मौसम है और ऐसे भी इसकी ग्रोथ जो है गर्मियों में होती है। तो इसी तरह से अभी इसी में मैं रहने दूँगी। और मैंने शुरुआत से जो है ऐसी जगह पर रखा हुआ है जहाँ पर जो है पाँच छः घंटा का धूप लगता है, तो मैंने इसी जगह पे इसे रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, आगे का अपडेट मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.